तो कहते हैं ना, मुझे हैरानी होती है कि इंडिया अपने घर में हारता ही नहीं है, हारता ही नहीं है। जब हारने वाला होता है तब भी जीत जाता है। आज श्रीलंका के हाथ में मैच आ गया हुआ था, जो उनके कैप्टन ने इनिंग
पटेल लेकर आया, एक पटेल दूर लेके जा रहा था आपसे, यानी कि हर्षल पटेल, उसका तो पता ही है, वो बारात पूरी लुटवा देता है। वो जब लुटने पे कब कोई जब मारने पे आता है ना हर्षल पटेल को, तो ये ऑफर करता है, ले कितने मारेगा तू।
Umran Malik 155 और जो यॉर्कर मारे हैं उसने आज एक दफा उसने धमाका कर दिया। 155 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से जब वो आएगा और देखें।
देखो आज ये शिवम मावी और उमरान मलिक ने मिल मिला के 6 विकेटें शेयर्स की हैं और दोनों ने ये बात भी साबित कर दी है कहीं ना कहीं कि भारत की जो फास्ट बॉलिंग अटैक और यंग बॉलिंग अटैक है, अगर आप राइट बंदे को चूज करोगे और राइट बंदे को डेब्यू कराओगे तो करके दिखाएगा। ये आज
शनाका जो है ना, उसके कानों में से जुम जुम करके आवाज वो निकली होगी। 155 kph सवेरा कोई मजाक नहीं होता। 155 kph और उमरान कंटिन्यू
था। और क्या कमाल की जो बॉलिंग देखने को मिली है इंडिया की टीम की जानिब से, खास करके शिवम मावी और उमरान मलिक दोनों ने जो बिल्कुल श्रीलंकन जो बैटिंग ऑर्डर है उसको डिस्ट्रॉय करके रख दिया।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Cricket Carnama में। दोस्तों, भारत और श्रीलंका के बीच खेले गए पहले T20 match में भारत ने श्रीलंका को 2 रन से हरा दिया, जिसमें शिवम मावी और उमरान मलिक ने मिलकर 6 विकेट लिए। इस मैच के बारे में पाकिस्तानी media का क्या रिएक्शन है, सीधे चलते हैं वीडियो की ओर। लेकिन इससे पहले यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जाएं, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें।
तो कहते हैं ना, मुझे हैरानी होती है कि इंडिया अपने घर में हारता ही नहीं है, हारता ही नहीं है। जब हारने वाला होता है तब भी जीत जाता है। आज श्रीलंका के हाथ में मैच आ गया हुआ था, जो उनके कैप्टन ने इनिंग्स खेली। उसके अलावा जब हसरंगा और उसकी पार्टनरशिप लगी थी तो मुझे लग रहा था कि मैच ले जाएंगे, लेकिन उसके बाद हसरंगा तो आउट हो गए। शिवम मावी क्या जबरदस्त किस्म का बॉलर, कहां से निकला, कैसे आया है, इसके बारे में जरूर मुझे डिटेल बताइएगा कि कहां का लड़का है ये, क्योंकि मैंने इसको दूसरी दफा मरतबा खेलते हुए देखा हुआ है। तो क्या जबरदस्त किस्म का लड़का है, क्या बॉल करते हैं, आते साथ उसने विकेटें निकाली है। उसके बाद जब पार्टनरशिप लगी तब भी आके हसरंगा को वही आउट कर गया। तो मतलब कि हैरानी मुझे इस चीज की है कि इंडिया जीता तो सही मैच, लेकिन इंडिया की तो बॉलर्स खेल ही नहीं रहे थे। अर्शदीप सिंह भी नहीं खेल रहा था। इवन की अगर बॉलिंग की बात करें, हमें पता है बॉलिंग इनकी न्यू थी सारी, जिसको कहते हैं नए लड़के आए हुए थे। हर्षल पटेल ही जिसको कह सकते हैं सीनियर बॉलर था, उसके अलावा सारे लड़के नए थे, लेकिन अर्शदीप सिंह भी नहीं खेला, फिर भी इनकी बॉलिंग आप देख लें। Umran Malik pacer, Shivam Mavi pacer, इसके अलावा हर्षल पटेल, युजवेंद्र चहल, हार्दिक पांड्या खुद। आज इंडिया की बैटिंग तो फ्लॉप हो गई हुई थी। वो जो एंड पे दीपक हुडा ने रन मारे, उसके अलावा अक्षर पटेल ने रन किए, उन्होंने जो इंडिया को इसको कहते हैं थोड़ा सहारा दे दिया। समझता हूँ कि बड़ी सुपर बॉलिंग थी कि आप ये देखें कि मुझे यही तो जेलेसी है सारी कि मानो कि बुमराह खेल रहा हो, चलो अर्शदीप भी खेल रहा हो, बुमराह भी खेल रहा हो, इसके अलावा भुवनेश्वर भी खेल रहा होता, मैं तब भी कहता कि चलो उनकी बॉलिंग तो सीनियर खेल रही थी। वो यार सारे नए लड़के खेलने के बावजूद वो 160 प्लस रन जब डिफेंड कर गए तो इससे बढ़ के क्या चाहिए। गुस्सा इस चीज का है कि पाकिस्तान अपने घर के अंदर मैचेस आ रहे हैं, टेस्ट मैचेस आ रहे हैं, हमारे बॉलर्स न्यूजीलैंड को आउट नहीं कर पा रहे, इंग्लैंड को हमारे बॉलर्स आउट नहीं कर पा रहे थे, कि हम अपने घर के अंदर क्यों नहीं आउट कर पा रहे हैं। माना कि हमारी जो विकेट्स है वो फ्लैट है, T20 की जिसको कहते हैं अलग टाइप की विकेट्स होती है, लेकिन फिर भी एक साइकोलॉजिकल इफेक्ट है ना कि इंडिया जिसको कहते हैं कि अपने घर में हारता ही नहीं है। हालांकि एक आधा मैच तो हार जाते होते थे, लेकिन आज इस सीरीज से लगता है कि एक भी नहीं हारेंगे।
पे भी डिफेंड कर लिया वेंकटे ग्राउंड में।
हाँ भाई, ये क्यों नहीं लिख रहे?
Wickets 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 and wickets. और देखे बॉल टू बॉल चल रहे थे, शनाका जिस तरह मार रहा था उमरान मलिक 155, और जो यॉर्कर मारे हैं उसने आज एक दफा उसने धमाका कर दिया 155 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से जब वो आएगा। और देखें उसकी बॉलिंग में अब आपको नजर आना शुरू हो गया है। He is using pace, he is using variation, he is using yorkers. कमाल की बॉलिंग किया। लेकिन भाईजान तीन चीजें जो इस मैच से आपने सीखनी है, एक तो आप गैर जरूरी विकेटें दे देते हैं, वो तो बाद में। बॉलिंग, हर्षल पटेल एक ओवर में अगर आखिर में 16 रन देगा, 9 बॉलें वाइड बॉलें छक्के खाएगा तो कौन बचाएगा? और 57 रन 5 ओवरों में, वो युजवेंद्र चहल के लिए बेहतर है वो टिकटॉक पे मूवीज बनाए।
हाँ यार, वो
I don't understand कि ये रवि बिश्नोई का कोई गुनाह है, कोई कसूर किया है उसने कि उसको ये नहीं खिलाते। और मैं आपको बताऊं, अभी तो वाह वाह कर रहे हैं सारे, लेकिन हार्दिक पांड्या यहां से बच गया। He is very lucky, very, but वो कहते हैं ना, the fortune favours the brave, fortune ने ब्रेव को फेवर किया।
बिल्कुल।
मैं समझता हूं भाईजान हार्दिक पांड्या को चारों ओवर अपने कर देने चाहिए थे। It was a very very simple game. ये इंडिया का मैच था, जिस तरह विकेटें देखे ना, विकेटें धड़ा धड़ा, शनाका को।
गिरी
पटेल लेकर आया, एक पटेल दूर लेके जा रहा था आपसे, यानी कि हर्षल पटेल, उसका तो पता ही है वो बारात पूरी लुटवा देता है। वो जब लुटने पे कब कोई जब मारने पे आता है ना हर्षल पटेल को, तो ये ऑफर करता है, ले कितने मारेगा तू, यानी कि आखिरी ओवर तू करा रहा है जब सबसे ज्यादा सीनियर बॉलर है।
हाँ, अबे डरता हर्षल से डरता।
हम बैठे में यही कह रहे थे कि यार ये हर्षल का एक ओवर बाकी है, हार्दिक जरा क्रैम्प लगने के बाद लग नहीं रहा कि अपना ओवर करा पाएंगे, हर्षल ना बारात लुटवा दे गई, 19 रन दे गया, मतलब वो नींबू नचोड़ गया था पूरा भाई, नींबू में रस भी नहीं छोड़ा था उसने।
हाँ,
11 रन अक्षर पटेल के हाथों में, एक पटेल।
19वां ओवर टीम इंडिया के लिए 22 से तकलीफ बना हुआ है भाई, कहीं ना कहीं मैं आपको ये बता दूं that 19 over चाहे भुवी कराए चाहे हर्षल कराए, चाहे करवाते ही ओवर सारे जुगाड़ू है, बट तारीफों के पुल तो और लोग भी बांध ही रहे होंगे।
ये मुश्किलात जो आ रही है।
मैं आपको मेजर बताऊं, भुवी नहीं है तो शामी, अगर बुमराह बेचारा अनफिट है, इसको ले लो, उसको ले लो, फला को ले आओ, इसको ले आओ, पुरानों की बात है यार। उमेश कहाँ गया? हार्दिक पांड्या ने बेसिकली मुलाकातों में और ये वादे किया कि मैं जो कहता जा रहा हूं आप वो करें, मैं रिजल्ट दूंगा।
हाँ
मावी लाया है, अभी अर्शदीप नहीं था इसमें, वो भी नया है। Mavi, Umran, basically Hardik Pandya team India को फ्यूचर की टीम दे रहे, फ्यूचर के फास्ट बॉलर दे रहे। भाई मॉडर्न डे क्रिकेट में ताकतवर बॉलर होना चाहिए।
अच्छा,
यॉर्कर देखो मारा, शनाका के जिस छक्के की इफ्फी भाई तारीफ कर रहे हैं, उसके बाद का कमबैक डिलीवरी देखा उमरान मलिक का। हार्दिक पांड्या ने अगला वर्ल्ड कप जितवाने की अभी से बुनियाद रख दी है, मजाक नहीं कर रहा हूं, नई टीम बना रहा है।
मगर
इंडिया के यंग बॉलर्स जो है वो छा गए हैं और श्रीलंका की तगड़ी टीम को इंडिया के यंग बॉलर्स ने गिरा दिया है। चाहे वो आपके उमरान मलिक, चाहे वो आपके शिवम मावी, दोनों ने क्या कमाल किस्म की खूबसूरत कमाल धमाल जो है बॉलिंग की है श्रीलंका के अगेंस्ट। उमरान मलिक की जो 155 की बॉल थी उसने तो कमाल ही कर दिया। और अगर आप बात करें साथ में शिवम मावी, तो उनका ड्रीम डेब्यू जो है वो रहा है शिवम मावी का, तो शिवम मावी की जानिब से। लेकिन दाऊद जो उमरान मलिक का 155 वाला बॉल था जिस पर उन्होंने शनाका को आउट किया, वो कुछ अलग ही हाइप पकड़ गया।
देखो आज ये शिवम मावी और उमरान मलिक ने मिल मिला के 6 विकेटें शेयर्स की हैं और दोनों ने ये बात भी साबित कर दी है कहीं ना कहीं कि भारत की जो फास्ट बॉलिंग अटैक और यंग बॉलिंग अटैक है, अगर आप राइट बंदे को चूज करोगे और राइट बंदे को डेब्यू कराओगे तो करके दिखाएगा। ये आज बात मावी ने भी साबित कर दी और क्या डेब्यू किया उसने। और मैं क्रेडिट दूंगा इसको हार्दिक पांड्या को।
जाता है 100% जाता है।
आज अगर आप विराट की बात करते हो, अगर आज आप रोहित शर्मा की बात करते हो कि इंडिया के बहुत बड़े बल्लेबाज हैं, तो इसमें आपको नहीं बोलना चाहिए कि MS Dhoni का किरदार है दोनों को बनाने में। तो वहीं पर अगर आप हार्दिक जैसा कप्तान आ गए टीम इंडिया के पास, तो मुझे लग रहा है कि आप और सितारे मिलेंगे। जिस तरीके से हार्दिक पांड्या नई टीम को लेकर चल रहे हैं, शिवम मावी को कॉन्फिडेंस दिया, आज बड़े out of the box thinking की कि अर्शदीप को बाहर बिठाया, कि उन्होंने कहा जी सीरीज तो है, बड़ा लंबा सेशन है, होम और भी मौके हैं, न्यूजीलैंड के साथ भी सीरीज है, श्रीलंका के साथ भी सीरीज है, तो अर्शदीप को बाहर बिठाने में कोई मजायका नहीं है, आराम करवा दिया उसको। लेकिन आप देखो कि मावी, ओए होए होए क्या बॉलिंग किया उसने।
सुपर सुपर।
फिर out of the box decision, Umran Malik को पहले बॉल कराना और वानखेड़े स्टेडियम में इतना कम स्कोर डिफेंड करना आसान काम नहीं है। इवन दो इंडिया का आज बल्ले के साथ दिन अच्छा नहीं था, रन नहीं बन रहे आज विद the bat. अगर हुडा और अक्षर पटेल वो कैमियो ना खेलते आखिर में तो मे भी इंडिया ये मैच हार जाता
था। और क्या कमाल की जो बॉलिंग देखने को मिली है इंडिया की टीम की जानिब से, खास करके शिवम मावी और उमरान मलिक दोनों ने जो बिल्कुल श्रीलंकन जो बैटिंग ऑर्डर है उसको डिस्ट्रॉय करके रख दिया। शिवम मावी ने क्या कमाल का डेब्यू किया भाई साहब, इतना अरसा इसको मौका नहीं मिला, लेकिन जब इसको मौका मिला भाई तो इसने मौके पे मारा चौका और जो है श्रीलंका की 4 विकेटें जो है गिरा दी हैं। और पहला विकेट वो क्या कमाल का विकेट था, 2 चौके पड़े, 2 चौके खाने के बाद कम बैक किया और वो रिवर्स स्विंग मिला और फिर विकेट हमें जो है वो बाउंड्री की तरफ भी जाते हुए नजर आया। मलिक जब एक पार्टनरशिप लगी हुई थी तो उस बंदे ने आके जो है वो जिस तरह से विकेट लिया है और 155 के स्पीड से उसने बॉल फेंका है एक, और कंसिस्टेंसी के साथ जो है 150, 151, 52 की स्पीड से वो बॉल फेंकता ही जा रहा था और यही वजह है कि उसको 2 विकेटें मिली और बड़ी विकेटें उसको मिली हैं और कमाल की उसने बॉलिंग किया है।
शिवम मावी, जिनको हमने नहीं अभी 11 में रखा था, आपने रखा था? हाँ, आपने कहा था, आपने कहा था।
मुझे थोड़ी पता था अनअवेलेबल हो।
तो शिवम मावी ने डेब्यू पे निकाली 4 विकेटें, यानी बड़ा काम किया श्रीलंका को रोकने के लिए, कमर तोड़ने के लिए। उमरान मलिक की बात करें तो जिस तरह की सेंसेशनल पेस, मजा आता है भाई उनकी बॉलिंग देख के, वो जो पेस है ना, ओ हो।
155 मार दी भैया, और शनाका का विकेट ना निकलता तो शनाका ही गेम हाथ से ले गया था।
और शनाका को मतलब पता नहीं चला कि शनाका के साथ हुआ क्या, एंड इवेंचुअली 2 रन से इस नई फॉर्म्ड इंडियन T20 team ने जो है वो बाजी मारी।
शनाका जो है ना, उसके कानों में से जुम जुम करके आवाज वो निकली होगी। 155 kph सवेरा, कोई मजाक नहीं होता।
यस।
155 kph और उमरान कंटिन्यूसली 147, 146.6, 148, 149, फिर जिस पे ये शनाका का बड़ा विकेट था शनाका का, क्योंकि शनाका रुक जाता आखिर तक तो ये गेम हाथ से निकल चुका था। क्योंकि सवेरा इंडिया ने दीपक हुडा ने और अक्षर ने बड़ा अच्छा कमबैक किया है, क्रैकिंग उन्होंने काउंटर पंच दिया, लेकिन ये स्कोर काफी नहीं था। ये।
यस।